नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और आपके साथ मैं हूं गणेश।
कुमाऊँ कमिश्नर दीपक रावत ने बीते दिन ईमेल के माध्यम से मिली शिकायत के आधार पर नैनीताल जिले के तल्लीताल स्थित पेट्रोल पंप में छापेमारी की। आपको बता दें, इस दौरान उन्होंने पेट्रोल पंप का निरीक्षण करने के बाद पंप स्वामी को चेतावनी देते हुए तत्काल पेट्रोल पंप में शौचालय और हवा भरने की मशीन को चालू करने के निर्देश दिए। यही नहीं, इस दौरान पेट्रोल पंप में ईंधन की घटतौली की जांच में प्रयोग आने वाले उपकरण भी सही नहीं पाए गए, जिस पर आयुक्त ने बाट माप अधिकारी को मापतोल उपकरणों को सत्यापित करने के निर्देश दिए। साथ ही कमिश्नर दीपक रावत ने कहा कि पेट्रोल पंपों के लिए लागू दिशा निर्देशों के अनुसार पेट्रोल पंप मालिक आम लोगों की छह सुविधाएं यानी पेट्रोल पंप पर पीने का पानी, गाड़ी में हवा भरने, शौचालय, प्राथमिक उपचार किट समेत फ़ोन की सुविधा निःशुल्क देने के लिए बाध्य होते हैं और अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। बता दें, आयुक्त को शिकायत मिली थी कि तल्लीताल स्थित पेट्रोल पंप में शौचालय और हवा भरवाने वाली मशीन के कक्ष में ताला लगा रहता है, जिसके कारण वाहनों में हवा व्यक्तियों की ओर से निजी रूप से भरी जाती है।
फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए JJN News. धन्यवाद।